असलाम लीकुम फ्रेंट्स आप लोगों को मैं दिखाऊंगी कुछ निटिंग के होक्स कुरेश्य होक्स और बहुत कुछ जो के मैंने दराज सबाए किये हैं यह मुझे पैक्टिज मिला था 1500 रुपीज में और इसके अंदर बहुत कुछ है मैंने पहले से यह उपन कर लिया ह इसके अंदर था यह एक बाक्स और इसके अलावा से इसके अंदर जूब तो मैं आपको दिखाती हूँ यह किस चुनाबसे हैं यह हैं कुरेश्य जो के बूलन के लिए content के लिए यूज होते हैं ये मोटे कुरेशी हैं और इसके बाख सेंदर और बहुत कुछ चीज़े हैं जो के बहुत ही अच्छी हैं अगर आपको कुरेशी का काम आता है और आप सीखना चाहते हैं तो आप ये समान देख सकते हैं इसमें मैं आपको इन सब के दिखाती हूं ये अलग-अलग साइज के ह हैं लेकिन प्लास्टिक के नहीं है ये अगर बढ़के हैं मैं आपको इसे ओपन करके दिखाती हूं इसके अंदर ये हैं आइधिंक एट हैं ये आठ कुरेशी हैं ये और इनके उपर इसके अलग-अलग साइजे लिखे हुए हैं जो कि छोटे बड़े के हिसाब से आप हो रही होती हूँ गिन्ेद्ट की एक ऑफ जो कि अब अउक का ले सकते हैं इस तरह इन सब पर अलग-अलग-इलग साइजें लिखे हुए है और ये आगे से जो हैं ये स्टील के हैं और बैक साइड से ये बहुत ही सॉफ रबर के हैं जो के बहुत ही कमपरटेबल है यूज में ये आप मोटे साइज के आप देख सकते हैं फरंड जो मोटी उन होती है उसके लिए हमें मोटे कुरेशी चाहिए होते हैं तो इसमें आपक सबसे है हाइस मोटा वह है शैर ये six mm और सबसे पतला जो है भो है है नहीं ये ये डू पॉइंट फाइफ मन ये यलो ये से पतला है और इन में और भी कोई पतला होगा नहीं नहीं ये पतला है तो सबसे पतला जो आपको नजर आ रहा है वह है नजर ही नहीं हारा इसमें तो काम बेएफिक को दिखाती हूं से इसके ओपर जो लिख़ा है वह चुप पॉइंट-फाइव एमंगे तापतला है उस सबसे पतली इनके लिए यूद होगा ये और ये वाला जो है सबस मोटा है यह सबसे मोटी उन के लिए यह वाला यूज होगा तो आप देख सकते हैं कि एट कुरेशिय हैं क्योंकि बहुत कमफरटबल है यूज में अब मैं आपको बॉक्स आपन करके दिखाती हूं यह बॉक्स इसकी पैकेजिंग और उसका बॉक्स देखें कि इतना अच्छ के लिए यह देखिए इंच में हैं यहां से और इस तरफ से सैंटीमेटर्स हैं कुछ टेप होती हैं उनके इंच यहां लिखे वे होते हैं और हमें इधर से फुल एंट से यहां से स्टार्ट करने पड़ते हैं उनके सैंटीमेटर्स लिखे वे तो इसमें अच्छी चीज य है कि यहां पर इंच हैं और यहीं से सेंटिमेटर हैं आपको फुल खोलनी नहीं पड़ेगी और आप इसको यहां से यूज कर सकते हैं बहुत अच्छा है अगर आपको कोई हैट या कैप बनानी हो इसकी मेजर्मेंट के लिए यूज हो सकता है इसलिए याप इस बॉक्स में रखें अब मैं आपको दूसरी चीज़ें दिखाती हूँ जैसा कि मेरे पास ये एक कैप है और इसके उपर अगर मुझे किसी बेबी की हैट बनानी हो अगर आपको मेजर्मेट लेनी हो मैं आपको वैसे इसमें बता रही हूँ आप हैट बेबी ये आते हैं हमारे सिलाइया कहलाती है ये सलाइ जो होती है मैं आपको खोल के लिखाती हूँ अगर आपको जो हैं पट्रेंड चोटा बनाना हो तो इसके लिए ऑग ये यूस कर सकते हैं Allah इसमें तीन कलॉर्स हैं ढ़ предлаг सकते ہیں यह अवाधी किया तक का ल நैज में और Посक्षे एक रिए और यां में उसके नदर यह एक कटर है जो के बाजार में मिल जाता है सिंगल किस्पी साम團 करे कैप नहीं होती ये बड़ी अच्छी चीज है सेफटी के लिए इसके उपर कैप होती है और अच्छा खटर है चीज़ें भी अच्छी काटते हैं मैं इसको क्या हुआ काटके next है जो फ्रेंट वह हैं चोडते thread के कुरेशिये यह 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 कुरेशिये जो use होते हैं यह thread के kitchen यह यूज होते हैं याईगर आपको पतले thread की कोई चीज आपको बनानी हो तो आप यह करेशी यूजज कर सकते हैं इनको आप देख सकते हैं फ्रेंट की इतने बारी ही है इनके उपर इनके साइज़ लिखे हुए हैं मैं आप पो इनके साइज़ तिखाती हूँ इसमें आपको हर साइज का कुरेश्या मिलेगा एक वो थे और 8 ये है यानि के 8 PULANK के लिए है और 8 Honey Red के लिए है ये तुगी रही जा रहा है मेरे हासरे फ्रेट सारी और इन सब पर इनके माईएमेंट्स लिखी हुई है माईएमेंट्स या पिर आप इनको जो है देख सकते हैं कि किस तरह की उन के लिए आपको किस तरह का यूज करना चाहते हैं वो कर सकते हैं और फ्रेंट में आपको चीज़े दिखाती हूं इसके अंदर हैं फोर नीडल्स जो के आपको भी कुरेशी की जीद बनाने के बाद जो कि मोटी उन हो उसको अगर आपको कुरेशी से या फिर सिलाईयों से आपको सीना हो तो आपके इसकी मदब से सी सकते हैं यह बहुत ही सॉफ्ट है यह देखी रबर की हैं यह रबर जैसे प्लास्टिक की हैं प्लास्टिक की भी नहीं है रबर की भी नहीं है रबर जैसे प्लास्टिक की हैं तो इसमें देखे हैं यह दो चोटी और दो बड़ी ह इसके बाद आते हैं फ्रेंट ये एक रिंग है जो कि आप कुरेशिय का काम करते हुए अपने या फिर थ्रेड का कोई भी काम करते हुए अपनी फिंगर में पहन सकते हैं ताकि आपके नीडल ना लगे और इसमें है ये छोटे और बड़े मार्क्स जो कि आप कुरेशिय की किसी भी चीज में लगा सकते हैं जैसा कि मैं आपको दिखाती हूँ ये मेरे पास एक कुरेशिय की ये बनी हुई है तो अगर पच्चे के खोलने का डर होता है जैसा कि ये तो आप इसको बहुती असानी स इसके अंदर फिक्स कर सकते हैं मार्क लगा दें और वो खुलता नहीं है फिर मैं आपको प्रॉपर तरीके से भी दिखाती हूँ फ्रेंट ये जैसा कि आपको आंड नजर आ रहा है ये अगर आपको थोड़ देर के लिए रखना हो और आपको डर हो कि आपके बच्चे कु कोई नुखसान नहीं होगा ये ऐसा ही रहेगा नहीं घराब होगा ना कुछ होगा आपको जब सीना हो इसको निकालें और अपनी वहीं से सिलाइयां शुरू कर लें नेक्स्ट उचीज है प्रैंड़ ये है नंबर सो कहए आप माव कांट कर सकते हैं आपने प्लक कि यह कि युजे जो हैं चेंग कि स्टिचिऽ लिए हैं जो कहा आपको सिंपल कुरेशिय में इस तरह से पता लग जाएगा इसको आप इसके साथ fix कर सकते हैं पहले यह आप इसके नमबर बढ़ते रहें और आपको पता लगता रहेगा फिर जब आप इसको कुरेशिय को करेंगे तो इसको यह गूमता रहेगा जब हमारे हाथ से ही होता है तो ये गूमेगा और वो इतने ही आपर fix हो जाएंगे number किया आपने कितने कुरेशिय के स्टिचिज लिए थे ये बड़े मोटे कुरेशियों के लिए यूज उता है ये छोटे और पतले कुरेशियों के लिए यूज होता है तो आप देख सुथे हैं ये उसके लावा फरिनस में स्टिछ मार्ग जो है और भी है जो के पिंस सेफटी पिंस की तौर पर यूज हो रहे हैं जो मैंने आपको स्टिछ मार्ग दिखाया था ये वाला इसके जगह आप चाहें तो ये सेफटी पिंस भी यूज कर सकते हैं यह दिखे यह प्लास्टिक के सेफटी पिंस हैं और बहुत ही इजी हैं सिंपल सी हैं अगर आपके पास यह चीज़े नहीं हैं तो आप पेपर क्लिप भी यूज़ कर सकते हैं इसकी जगा और फैंड में आपको दिखाती हैं इसके अंदर है यह यह जो है आपको किसी भी आप भी लगा के रख सकते हैं कुरेशी में ही अटेच करके मैं आपको दिखाती हूं इसको जैसे मेरे पास यह वूल है और मुझे डर है कोई बच्चा इसमें हाथ ना मार ले तो मैं इसको इसमें अटेच कर दूँगी किसी की भी चीज़ की शार्पनेस को कम करने के लिए आप यह यूज़ कर सकते हैं यह रबड की है और बहुती सेफटी वाली चीज़ है तो मीट करती हूं फरेंट आपको वीडियो से फाइदा हुआ होगा वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर जीज़ेगा हमें कम तब तक करी अपना खयाल रकीगा फर्न्स हमेट वाम याद रकीगा अला अपीज़ and thanks for watching